दगूर्डन स्टोरीज में आपका स्वागत है आए सुनते हैं अग्ये जी का लिखा उपन्यास नदी के द्वीब भाग नू रेखा स्टेशन पर काड़ी रुखते न रुखते उतर पड़ी पर प्लेटफार्म की पटरी से पैर छूते ही मानोव उसके भीतर की सुफूर्ती सुन हो गई उसने एक बार नजर उठा कर इधर उधर देखा भी नहीं कि कोई उसे लेने आया है या नहीं यंत्रवत उसने समान उतरवाया कूली के सिरकंदे उठवाया कूली ने प्रश्न किया बाहर भीबी जी रेखा ने उत्तर में आसपस्ट हां कहा और फिर कूली की गती में मंत्रबद सी खिची चल पड़ने को थी कि पास ही भुवन के स्वर ने कहा नमस्कार रेखा जी तब वे चौंकी नहीं एक धुनसी मानो कट गई मानो वे जानती थी कि भुवन आएका ही वे मुडी तो एक खुला आलोक उसके चेरे पर दमक रहा था नमस्कार भुवन जी मैंने तो समझा कि आप नहीं आएंगे आप बड़ी जल्दी उतर पड़ी मैं तो डिबो की ओर देखता रहा अच्छी तो है देखने से तो पहले से अच्छी ही मालुम होती है रेखा ने किंचित विनोधी दृष्टी से उसे सिर से पैर तक देखकर कहा और आप आप पहले सी भी अतिक व्यस्थ और अंतर मुखी नहीं तो ये तो मेरी चुट्टियां है हाँ काम से नहीं काम के लिए पर अच्छा है काम में ही मुक्ती दिख सके कितना बड़ा सोभागे होता है कूली ने पूछा जी चलू हाँ हाँ चलो बाहर ले चलो भूवन ने कहा चलिए रेखा जी हाँ सुनिए मैं YW में ठहरूँगी मैंने पहले सूचना दे रखी है आत्मी निर्भर अर्थात नोक्री करने वाली स्त्रियां वहां रह सकती है ठीक है वही सही मैं तो कॉलिज में ठहरा हूँ एक प्रोफेसर के साथ रहेंगे यही चार्ट-छे दिन रहूँगा यहां से समान भेज़कर फिर कश्मीर जाऊंगा हाँ हाँ चंद्रमाधव नहीं रिखा था कहकर रिखा सैसा चुप हो गई एक बोजल मोन उसके बीच में आकर जम गया तांगे पर सबार होकर रिखा ने फिर पूछा भुवन जी एक स्वार्थ की बात कहूं क्या मैं दो चार दिन यहां रुक जाऊं तो आप अपना कुछ समय मुझे देंगे दिल्ली में मेरे परिचित तो बहुत है पर वे खुशी की बात अधिक है या डर की नहीं जानती मुझे तो यहां कोई काम नहीं है दो एक व्यक्तियों से ही मिलता जुलता हूँ मेरे पास बहुत समय है उबाओंगी नहीं यह वचन देती हूँ रिखा हस्दी उबाने से पहले ही हट जाऊंगी मुझे और कुछ तो नहीं आता पर उब के पुर्विलक्षन खुब पहचानती हूँ कहूं कि मेरे जीवन का मुख्य पार्ट यही रहा है उब की साथ सीलिया वे खदरा मुझे नहीं है मैं ही उबा सकता हूँ क्योंकि मेरे पास कहने को बहुत कम है अधिक बात जिस विशे की कर सकता हूँ वे स्वेम उबाने वाला है विग्यान भुवन जी तो ठीक है कहना चाहिए कि वे नया विशे है मेरे लिए तो है ही आपके लिए भी रेखा के आँके हसी से चमक उठी और मैं वाइदा करती हूँ इस विशे से नहीं उबूंगी आप ही जब छोड़े तो छोड़े पलकी में फिर फिर लॉटाउं तो आप दुरा तो ना मानेंगे बूवन ने थोड़ा सा सकुचाते हुए यद भी कुछ तोश भी पाकर कहा ना नहीं तो पर मैं फिर आपको वाण करता हूँ वे विशे बड़ा नीरस है और कहीं पहुँचाता नहीं मैं तो आपको पहले ही पता चुकी हूँ कि कहीं पहुँचने का लोब ही मुझे नहीं है ऐसी यातरा पर हूँ चुक कहीं नहीं पहुँचती अंतहीन है यही क्या कहीं पहुँच जाना नहीं है ये भी एक दृष्टी कोन हो सकता है रेखा जी क्याकर भुवन निरुत्तर सा कुछ सोचने लग गया कश्मीरी गेट में YW में समान उतार कर दू मंजली पर पहुँचाया गया भुवन को लाउंज में बिठा कर रेखाने कहा आप जरह पैठिये, मैं अभी आती हूँ और समान के साथ अपने कमरे की ओर चली गई जब तक वे मूँ हाथ धोकर लोट कर आए तब तक मन बहलाने के लिए भुवन कुछ ढूनने लगा इसलिए भी कि जब तब कोई स्त्री आती और लाउंज में उसे देख कर लोट जाती कोई कोतुहल से उसे घूर कर कोई सक पका कर और वे खाली बैठने के संकोच से मुक्त होना चाता था पर कुछ भी उसे नहीं मिला एक ताक में कुछ पत्र रखे हुए थे उसने निकाले लेडीज होम जर्नल वाग वूमन एंड होम कई उसका मन रमा नहीं वे सब पुन्ह वही रखने को था कि ताक के भीतर एक छोटे आकार का पत्र उसे दिखा उसने खीच कर निकाला एन ओनली उसने मुस्कुराक कर उसे वही रखकर उपर सब दूसरे पत्र लाद दिये वे सोचने लगा पुर्शों के लिए जो पत्र होते हैं उनका शेत्र तो इतना संकुचित नहीं होता स्त्रियों के पत्र क्यों ऐसे होते हैं पर पुर्शों के पत्र वास्ताव में केवल उनके नहीं होते सब के होते हैं और स्त्रियों के लिए केवल स्त्रियो प्योगी लेकिन क्या स्त्री के लिए बस यही बाते उपियोगी है आदमी को फासो कैसे, वश में कैसे रखो, रिजहाओ कैसे मानो सम्मोहन वशीकरण के तंत्र मंत्र के युक से हम अभी कुछ भी आगे नहीं गए और स्वेम स्त्री केवल यह नहीं चाहती इसका प्रमान वे नीचे छिपा हुआ Man only है, हो सकता है कि उसमें केवल यह कोटुहल हो कि पुरुश क्या पढ़ते हैं, कैसे मजाक आपस में या स्त्रीयों के बारे में करते हैं वैसा ही कोटुहल, जैसा बहुत से पुरुशों को इस्त्रियों के बारे में हुआ करता है जिसके कारण वे इस्त्रियों के जमाव की बातें किवाड दरारों में कान लगा कर सुना करते हैं एक कालपनिक समस्या उसके सामने आई अगर ये सब पत्र-पत्री काईं बिची हूँ और कोई देखने वाला ना हूँ तो अकेली स्त्री कौन सा पत्र उठाएगी क्या किसी का चैरा देखकर तैंकिया जा सकता है कोतुक वक्ष उसने सोचा अच्छा अब जो स्त्री लाउंज में आईगी उसे देखकर अनुमान लगाऊंगा कि वे बोग पड़ेगी कि लेडिस होम की में ओलनी धत पहली स्त्री जो आई वे रेखा थी भुवन ने तुरंत अपना खेल बंद कर दिया रेखा ने पूछा मैंने बहुत देर कर दी न आप आप इतनी देर क्या करते रहे यहां आपके पड़ने लायक भी तो कुछ नहीं है फुवन ने पूछा रेखा जी यह जो इतने जर्नल यहां है इनमें आपको कौन सा पसंद है कौन से अरे ये ये तो मैंने कभी देखे नहीं कभी बुनाई बगैरा के डिजाइन के लिए कोई देखा हो पर इने पड़ू ऐसी हालत तो कभी नहीं हुई है रेखा हस पड़ी हाँ वे तो सुभाविक है इस्त्रियों की दिल्चस्पी किस चीज में है में लॉननी ये यहां का स्थाई मजाख है एक उर्सी खीच कर वे बैठ गई अच्छा आप बताईए यहां क्या का किया चाएगा आपका आपका क्या प्रोग्राम है आप ही प्रोग्राम बनाईए तैह हुआ कि उस दिन रेखा अराम करेगी तीसरे पहर भुवन आ जाए तो वे घूमने चलेगी अगर भुवन को अवकाश है लेकिन अभी ततकाल चलकर कौफी तो पी ही जाए दोनों नीचे उतरे भुवन ने देखा रेखा ने कपड़े बदल लिये थी गाड़ी में वे रंगिन साड़ी पहने थी अब फिर सफेद रेशम पहन लिया था भुवन को ध्यान आया कि रेखा को उसने रंगिन साड़ी कम ही पहने देखा है पर सफेद पहने तो कभी देखा ही नहीं सफेद वे पहनती है तो रेशम जो वास्तों में सफेद नहीं होता उसमें हाथी दादकी सी या मोतिये के फूल सी या पिसे चंदन सी एक हलकी आभा होती है यो तो शुब्र शुवेत भी ऐसा होता है कि पहनने वाले को दूर अलग ले जाता है पर ये रेशमी सफेद तो सफेद तो और भी दूर ले जाता है दूर ही नहीं एक उचाई पर भी रेखा मानो उसके साथ चलती हुई भी एक अलग मर्यादा से घिरी हुई चल रही है रेखा ने कहा क्या सोच रही है भुवन जी कुछ रही आपकी बास सोच रहा था नहीं कुछ सोच नहीं रहा था केवल आपको देख रहा था देखिए आपको कॉम्प्लिमेंट देना भी नहीं आता न कितनी अच्छे हैं आप जिसके साथ सतर्क नहीं पहना पड़ता अपकी बार भुवन हस दिया पर क्यों ये वह स्वैम नहीं जान पाया कौफी पीते पीते रेखाने पूछा भुवन जी आपने बाहर जाने के लिए और किसी को आमंतरित नहीं किया नहीं तो फिर मेरा जाना ही तो नहीं हुआ अच्छा आप जहां रिसर्च क पर कहा वह तो एकदम बिया बन जंगल है रेखा जी वहां फिर भी फिर भी फर्च कीजिए नहीं आप ही हर्च करना ना चाहें तो खास नहीं होगा इतना ही कि आपकी आस्वीधा का हमेशा ध्यान रहेगा और काम में बाधक होगा रेखा हस्ती ठीक है मैं तो यूं ही कह र चीना चड़ने की कोई अवशक्ता नहीं है मैं यहीं से विदा लेती हूँ मैं यहीं रहूंगी आप तीसरे पहर जब भी आए मैं तह्यार मिलूंगी कुझसिया भाग में उन दिनों फूल लगभग नहीं होते कोई फूल ही उन दिनों में नहीं होता सिवा वजनती के जो चटक रंगीन चुनरोडे बीबी शटलो बनी धूप में खड़ी रहती है लेकिन खंडर पर चड़ी हुई बेगम बोरिया लता की च्छा सुहावनी थ फूल इसमें भी कई तेज रंगों के भी होते हैं पर इसकी लंबी पतली बाहों में हवा में जूमते गुच्छा गुच्छा फूलों में एक अलड़ पन होता है जो वजनती की भूनिष्ट आत्म संतोस से सरवता भिन होता है और फिर इस विशेश लता के फूल भी तेज नहीं थे एक धूमिल गुलाबी रंगी उनमें था जो पत्तियों के खेरे हरे रंग की उदासी कुछ कम कर देता था बस भूवन नीचे घास पर कोहनी टेके बैठा बैंस पर बैठी रेखा को देख रहा था रेखा पहले बैंस पर बैठ गई थी जब भूवन नीचे बैठ तो वे भी उतरने लगी पर भूवन ने कहा नहीं नहीं आप वहीं रहिए इस बैठ ग्राउंड पर आपकी साड़ी बहुत सुंदर दिखती है रेखा ने एक फीके कोकनी रंकी साड़ी पहन रखी थी बेगम बेरिया के फूल उसका संतूलन कर रहे थे मानो एक ही गीत दो स वरों में गाया जा रहा हो रेखा का मंद अंतर मुख और घहराई खोशता हुआ लता का तार बही निर्वेधित और उड़ना चाहने वाला रेखा को एक आदत थी सैसा मानो अंजाने अंजाने उसका हाथ उड़ता और कनपटी के पास मानो कुछ खोजने लगता फिर बालो की किसी छूटी वी लट को कानों के पीछे डालता हुआ थीरे थीरे लोटा था सारी क्रिया एक बड़े कोमल और आया सीन धंग से तोहराई जाती थी चलते हुए भी दो-चार बार भूवन ने लक्षे किया था बाग में आने से पहले वे जमुना के किनारे किनारे थोड़ रेखा ने कनपटियां भिगोली थी वे मुदरा बड़ी आकरशक थी रेखा की उंगलियां वैसी तो नहीं थी जिने सुन्दर्ता का आदर्श माना जाता है उनके जोड उभरे हुए थे और रूपतत्व की अपेक्षा मनस्तत्व की और ही इंगित करते थे और पटू समवेदनशील उंगलियां अभी बैठे बैठे उसका हाथ फिर उठा तो भुवन ने पूछा आप थक तो नहीं गई हम लोग काफी भट गे नहीं मुझे तो पता ही नहीं लगा और रेथ में भी तो चले उससे बड़ी थकान होती है रेखा जी नहीं मैं अभी और चल सकती हूँ पर यहां बैठना भी बहुत मधूर है फुवन हस्तिया फिर एक लंबा मोन रहा दोनों आकाश को देखते रहे मै का दिल्ली का आकाश उसकी निलीमा सभ्यता की भाब से मुर्जा कर फीकी पड़ जाती है और आकाश सभ्यता की तरह अपने ही रंग का ओप अ उसे नाना रंग दे जाती है इस समय उसके आगे तामे के रंग का एक छीना सा जाल था जो धीरे धीरे धुंदला पड़ रहा था रेखाने कहा शेहरों का आकाश भी क्या चरितर ही नाकाश होता है फिर कर्मियों में यो मैं सांच को घनी होते देखते खंटों बैठी रह सक लगती हूँ पर कर्मियों में शेहर में लगता है सबसे अच्छी दोपैर है साएं साएं सनाटा थूप ऐसी की चौंधिया दे पर उसकी चिलक ही जैसे द्रिशे को मांज जाती है सभ्यता के भीतर से मानव हिरते की स्तब्द धरकन तब सुनी जा सकती है फुवन कुछ नही बोला रिखा का स्वरु से अच्छा लग रहा था उसकी गती मानो लैयुक्त थी एक भावा क्रांत उतार चड़ाव मानो अलग से कहता था बात के अर्थ से अलग और भी अर्थ है मुझ में आ कथित आ कथ्ये आ कथ्ये अभी पराए जराकान दे कर सुनो रिखा ने ही फिर क यूं तो पहाड पर या सागर के किनारे ही आकाश देखना चाहिए पर ती हातों में और खासकर आखरी परसात में तब आकाश बोलता है गाता है कैसे कैसे अर्थ भरे गाने शेहर का आकाश शेहर का सूर्यास्त जैसे ड्राइंग रूम की बातचीत सब कोई बोल रहे हैं ल जैसे अनुपस्थित केवल स्वरों के रिकॉर्ड केवल यंत्र लिखित उत्सा और आवेश भुवन ने धीरे से कहा रेखा जी आपा इस वक्त का आविश्ट स्वर मुझे तो अनुपस्थित नहीं लग रहा है मैं रेखा कुछ रुख गई फिर मुस्कुरा कर बोली भु आप नहीं जानते कि मेरे पास कितनी बड़ी टंकी उस बंदे पानी की जमा है लेकिन आपका समय मैंने मांगा था तो उसके लिए नहीं वे फिर गंभीर हो गई असल में मेरे भी दो पहलू है एक चरित्रवान प्रकृत मुक्त एक सभ्य और एक एक चरित्रहीन रेखा जी योँ पहलू तो हर किसी के चरित्र में होते हैं पर चरित्र को इस तरह डिबों में बाटना तो बड़ा खतरनाक है वैक्ती को एक और संपूर होना चाहिए ये विवाजन तो हास की भूमिका है हाँ, हाँ मैं जानती हूँ और सभ्यता जो हासोन मुख हो जाती है वे किसलिए कि समर्थ प्रकृत चरित्र सभ्यता के पोसेवे पालतु चरित्र के नीचे दब जाता है वैक्ती चरित्र हीन हो जाता है तब वे स्रिजन नहीं करता अलंकरन करता है नई पीच की दुर निवार शक्ती से जमीन फोड कर नई अंकूर नहीं फैकता ज़रे फूल चुनता है, मालाए गुथता है, मालाओं से मूरतियां सजाता है, जब मूरती पर मालाएं सूप जाती है तब हमें ध्यान होता है कि सब्यता तो मर चली, पर वास्तों में मरना तो वहाँ आरम हुआ है जहां हमने जरे फूल का सौंद्रे देखना शुरू किया डाल से टूटे फूल का रूपक को अपने सामने मुर्थ करते वे भूवन ने कहा उस समय भी हम विरश की और वापत जा सकते हैं अंकूर की और हाँ, अगर वे हमारी उपेक्षा ना सूख गया हो पर आज के हम सब भे लोग अभी उतने अभागे नहीं है अभी हम में चरे फूल भी है जो आहत हैं और गहरी जड़े भी है जो नए अंकूर फैकेंगी लेकिन जिनकी कदर नहीं है यही मैं कह रही थी तो पहलुमों की बात वह चुप हो गई फिर एक मोन चा गया अब तक थोड़ी थोड़ी हवा चल रही थी वह भी बंध हो गई भूवन ने कहा उमस हो रही है थोड़ा टहला जाए चलिए दोनों बाग में इधर उधर टहलने लगे खंडर और लता के कुंज के दूसरी ओर हरियाली में जहां तहां बच्चों के दल खेल रहे थे अब तक सब आयाओं द्वारा कि लगते फुदकते अज शावकों की तना घेरे जाकर अपने अपने बाडों की ओर ले जाए जा चुके थे एक दम तोड़ता हुआ सा अंधिरा चा गया था रेखा ने सहसा कहा भुवन जी मैं आपको अपने प्रकृत स्वस्त मुक्त पहलू से ही जानना चाती हूँ उसी के संपर्क में मैं आपको रखना चाती हूँ पर उसके लिए इमानदारी का तकाजा है कि दूसरा पहलू आपसे छिपाऊं नहीं बात भुवन की संवेदना को छू गई पर उसे समझ नहीं आया कि क्या कहे उसका हाथ तनिक सा रेखा की और बढ़ा और रह गया वे कहने को हुआ थैंक्यू रेखा जी पर बात कुछ ओची लगी फिर उसने कहा रेखा जी मैंने आपके बारे में इतनी गहराई से कभी नहीं सोचा पर अगर मुझ में भी ऐसा विगटन है होगा ही तो मैं भी यतने करूँगा की नहीं आप में वैसा नहीं है आपको आपको शायद विज्ञान ने बचा लिया या रेखा हस पड़ी कहूं कि आप अभी उतने सपह नहीं हुए फोवन भी हस दिया लेकिन मैं आपको तेर तो नहीं करते रही आपके मेजबान शाम के भोजन का बंदन मैं नहीं पालता वे प्रतिक्षा नहीं करेंगे पर आपको भी तो लोटना होगा आपकी तो शायद हाजरी लगेगी आज देर से आने की छूट है सपता में दो दिन होती है लेकिन कुछ खाएंगी तो मैं तो केवल कॉफी पीती हूँ मैंने कहा ना पहुत सब पे हूँ पर आप मैं भी कॉफी ही पीऊंगा नहीं आपको कुछ खाना होगा चलिए तैह हुआ की तहलते वे पडले फाटक से निकल कर कश्मीरी दरवाजे के अंदर जाकर कुछ खाया पिया जाए और दोनों धीरे धीरे उधर बढ़ने लगे काल्टन में सनाठा था शाम को उधर खाने कौन आता है पीने आते हैं कुछ लोग पर उनका समय निकल गया नो बजे तक कौन ठहरता है पर खाने को मामूली कुछ मिल जाएगा सैंडविच, कटलेट वगेरा सभ्य जीवन सभ्य जीवन बड़ा भारी वेटिंग रूम है मानो रेखा बोली और होटल वगेरा भी सब वक्त काटने के बीच का एक रिक्त भढ़ने के साधन है लेकिन वेटिंग किस के लिए रिक्त, किस के और किस के बीच कोई नहीं जानता इधर उधर फिर रिक्त है दो रिक्तों की बीच का रिक्त भढ़ने के लिए रिक्त तो फिर रेखा जी ये पार्टिशन क्यों करती है सारा ही तो एक रिक्त हुआ सभ्यता की आपकी परिभाशा बड़ी डरावनी है और उसे भढ़ने के लिए भी रिक्त विज्ञान तो सिर्पीड लेगा जो मानता है कि प्रकती भरण धर्मा है रिक्त नहीं सैती प्रकती ना लेकिन सभ्यता नहीं आप देखते नहीं कि सभ्यता किस दर्ब से कहती है कि प्रकती असभ्य है क्योंकि सभ्यता आप्रकतिक है दोनों फेर कुदसिया बाग लोट गए अब एक और भी घेरा मोन वहाँ पर था और उसने जैसे दोनों को बांध दिया कई फेरे दोनों ने चुपचाप लगा लिये सैसा दूर कहीं दसका गजर हुआ रेखा जी, ऐसी बात कहना तो शील के विरुद शायद, लेकिन मैं कई बार सोचता हूँ आपको ग्रस्ती में सुखी होना चाहिए था या यह कहूँ कि आपके साथी को ऐसा क्या हुआ की रेखा रुप गई अंधेरे में एक दूसरे का चेहरा साफ नहीं दिखता था पर रेखा कि साबले चेहरे में उसकी आँखों के कोई स्पष्ट जलग गई उसने स्थिर्दिस्टी से भुवन को देखते हुए कहा पर वैस अब तो आपको चंदरमाधव ने आपको मालूम ही होगा यह तो नहीं कह सकता कि नहीं बताया या कि स्वैम मैंने ही नहीं पूछा भुवन ने चंदरमाधव पर दोश ना मडने की नियस से कहा पर यह तो कोई कारण होता ही है रेखा जी लेकिन उसमें आंतरीक कारणत्व ना हो तो प्रश्न उठता ही है कि क्या कोई अर्जस्मेंट नहीं हो सकता था क्योंकि बहारी सब कारणों पर व्यक्ति विजय पा सकता है क्योंकि वे मशीन से अधिक अडेप्टेबल है लचकीला है आप ठीक कहते हैं भुवन जी हर घटना की एक आंतरिक संगती होती है हर दुर घटना की भी लेकिन क्या आप सचमुच वे सब सुनना चाते है अगर आपको कहने में कलेश या संकूच ना हो तो हाँ भुवन ने हिचकते कोमल स्वर में कहा पास की बेंच पर रिखा बैठ गई संकूच होता भी है नहीं भी होता कहते हैं न कि अच्छा स्वपने कह देने से उसकी संभावना कम हो जाती है उसी तरह बुरा सपना कहने से उसका पोज भी हलका हो जाता है मैं जब भी अपनी बात कहती हूँ या कहने का संकल्प करती हूँ तो उसकी छाया की एक परत कम हो जाती है सोचती हूँ कि कह कह कर ही उसे कह डाला जा सकता है उससे मुठ्ध हुआ जा सकता है पर कहने का निश्चे करना ही बड़ा कठिन होता है क्योंकि रेखाने वाके अधुरा छोड़ दिया मैं समझता हूँ फूवन ने कहा आगरे नहीं करूँगा आप नहीं आपसे आपसे शक कह सकोंगी कहना चाहूंगी थोड़ी दूर पर पदचाप सुनाई दी धीमी फिस ऐसा स्पष्ट खासपर से सडक पर ठेट खड़ी बोली के स्वर ने कहा बाबुजी यहां नहीं बैठ सकते क्यों भाई दस बज़े के बाद इदर बैठने का हुकम नहीं है अब तो साड़े दस हो लिए अच्छा अच्छा जाते हैं चोकिदार पगल से लाठी टेक कर कुछ दूर पर खड़ा हो गया रेखा उठ खड़ी हुई चलिए कुदसिया पाक के दो खंड है बीच में अलिपूर रोड पड़ती है दोनों निकल कर दूसरे खंड में चले गई सागू के पेडों के चिकने सफेद तने मानों किसी बड़े मंडब के स्तंब थे जिसमें रात रानी की दिग विमूर गंद भटक रही थी मुखे विथी से हटकर दोनों घास की चहेल पटरी पर टहनने लगे लेकिन मूर कुछ बदल गया था रेखाने पूछा बैठेंगे बैंची उधर हैं बुद के पास फोवन ने कहा इसमें इनकार भी नहीं था कोई अनुकुलता भी नहीं थी खड़ी बोली की व्यापकता परमानित करता हुआ एक स्वर यहां भी नेपत्थे में से बोला कौन है हम है टहलने आई है पुवन ने चिकने स्वर में उत्तर दिया खड़ा स्वर कुछ कम खड़ा हुआ बाबुजी अब बड़ी देर हो गई दस बजे बाग बंध हो जाता है स्वर के शिकारी कुट्ते सर्वत रहे स्ट्री स्वर सुनकर नेपत्थे की वानी कुछ और भी नरम पढ़कर बोली बाबुजी इतनी रात को इधर नहीं घूमते जमाना ठीक नहीं है बड़े चोर बदमा स्फिरे है दूर पर चोकिदार की छाया कृती दिख गई फूवन ने कहा अच्छा बैया आ जाते है आसकल तो यही वक्त होता है घूमने का इतनी गर्मी होती है चोकिदार ने कहा सो तो ठीक है बाबुजी मगर उसके स्वर में कुछ नर्माई भी थी कुछ दूरी भी मानो कह रहा हो हाँ आप सदाशे हैं माना पर बच्चे हैं घर जाईए फाटक के बाहर लैंप के खंबे के नीचे आकर दोनों ठिटक गई सैसा एक दूसरे की ओर देखा और मुस्कुरा दिये रेखा ने कहा प्लोमर की एक कवीता है जिसमें पार्क में खूमने वाले दोजन खदेडे जाते हैं आपने पड़ी है नहीं मैंने प्लोमर का सिर्फ नाम पड़ा है मुझे याद नहीं दोनों कश्मीरी दर्वाजे की ओर बढ़ रहे थे दर्वाजा वास्तों में दो दर्वाजे है एक आने का मार्क है एक जाने का दोनों सड़कों के बीच में खास की एक लंबी पटरी है रास्ते के मोड के साथ मुर्ती चली गई है फुवन ने हसकर कहा यहीं बैठना चाहिए, यहां से तो कोई नहीं उठाएगा रेखा ने कहा अजब बात है कि शहर में अगर कोई प्राइवर स्थान है तो पब्लिक सड़क के पीचो पीच फूवन ने साभी प्राय कहा प्राइवेट फेसेज इन पब्लिक प्लेसेज रेखा पैट गई, फूवन ने कहा सच मुछ, और नहीं तो खदेड़े जाने की कड़वाहट मिटाने के लिए टी एस एलियट की एक पंक्ती का अंश सारवजनिक स्थलो में निजी चहरे निजी स्थलो में सारवजनिक चहरों से कई अधिक अच्छे होते है भूवन ने बैठते वे कहा इसे ठीक ही कहते हैं सडक का द्वीप दोनों और पहती जन प्रवा में निश्चलता का एक द्वीप है ना मेरे साथ कुछी दिप में आप सरवर्त्र द्वीप देखने लगेंगे हमी द्वीप है मानवता की सागर में व्यक्तित्व की छोटी छोटी द्वीप और प्रतिक्षन एक द्वीप है खासकर व्यक्ती और व्यक्ती की संपर्ग का कॉंटेक्ट का प्रतिक्षन आ परिच्चे के महा सागर में एक छोटा किन्तु कितना मुल्यवान द्वीप रेखा ने आँखे भुवन की ओर उठाई, भुवन से उसकी आँखे मिली, तो उनमें कुछ प्रबल, कुछ तेजस्वी और संकल्प भरा था, जिसने भुवन की दिश्टी को कई शन तक बांधे रखा, फिर उसने आँखे जुका ली, और उसका हाथ उसी परिचित मुद्रा में उसकी कनपटी की ओर उठ गया, ना जाने क्यों भुवन के मन में विचार उठा, हाँ, हाँ मैं तुम्हें पैचानता हूँ रेखा, लेकिन तुम उससे क्या चाहती हो, पर तच्शन ही विलीन हो गया, इतनी जल्दी कि वे उसे ठीक से पकड़ भी ना पाया, चली, खड़ी हुई, उसके बाद कोई कुछ नहीं बोला, रेखा जब YW के फाटक पर पहुँची और अंदर प्रविष्ट हो गई, तभी उसने कहा, नमशकार भुवन जी, और उसने चल्दी से कहा, नमशकार, आगे की कहानी सुनिए अगले भाग में, तब तक के लिए में में आगे ।